रिग्रेशन के मैट्रिक्स आपको पता था, अब मैं आपको क्लासिफिकेशन के मैट्रिक्स एक दफ़ा दिखा देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। और कहाँ से दिखा रहा हूँ आपको, साइकिट लर्न के जो गाइड है वहीं से। स्क्रीन आपके सामने शेयर हो रही होगी। यहाँ पे आपके पास गाइड के अंदर जाने के बाद चैप्टर नंबर 3.3, उसके अंदर क्लासिफिकेशन के मैट्रिक्स, क्लासिफिकेशन के अगर मैट्रिक्स देखा जाए तो ये क्लासिफिकेशन के मैट्रिक्स हैं। और अगर आप देखें तो प्रिसीजन रिकॉल कर्व एक होती है, आरओसी कर्व होती है, क्लास लाइकलीहुड रेशियोज होती हैं, so on and so forth, there are many other metrics out there, ठीक है। लेकिन आपको हर मैट्रिक का पता होना चाहिए कि कहाँ पे यूज होना है। For example, some of these are restricted to binary classification cases only. Binary क्या होता है? दो किस्म की, जीरो या वन, मेल या फीमेल, कोई चीज बिल्ली है या नहीं है, तस्वीर की बात कर रहा हूं, ठीक है। इसी तरीके से यस और नो के अंदर जो आंसर आता है उसके लिए ये कुछ रिस्ट्रिक्टेड हैं, ये किसी और क्लासिफिकेशन के लिए आप यूज नहीं कर सकते, सही है, ये वाले जो हैं। फिर देयर आर अदर्स जो मल्टी क्लास केस के लिए यूज होते हैं, वो वाले फॉर एग्जांपल आप कहते हैं कि फ्राइडे, सैटरडे, संडे या थर्सडे, इसमें से कौन से दिन वो खाना खाने गए, जो टिप्स वाला डेटा है उसके अंदर, उसके लिए आप यहाँ पे यूज करेंगे वन ऑफ दीज, ठीक है। और कुछ और हैं जिनको मल्टी लेबल क्लासिफिकेशन या मल्टी लेबल केस के अंदर आता है, उसके अंदर आप accuracy score, classification report and so on so forth, आप डिफरेंट किस्म के मैट्रिक्स जो हैं वो उन्हें यूटिलाइज कर सकते हैं। तो ये आप पे डिपेंड करता है आपकी प्रॉब्लम कौन सी है। By the way binary class के अंदर भी आप डिफरेंट किस्म के मैट्रिक्स F वन F स्कोर वाले यूज कर सकते हैं, but you need to define कि आपने ये क्यों यूज किया और इसका स्कोर कितना आ रहा है। मल्टी लेबल क्लासिफिकेशन क्या होती है कि एक ही फॉर एग्जाम्पल कोई एक वीडियो है, वो किस किस जॉनरा के अंदर आ रही है, क्या ये एक्शन वाली है, प्लस थ्रिलर है, प्लस कॉमेडी है, तो उसको मल्टी लेबल एक ही के साथ लगा हुआ है, उसको बोलते हैं मल्टी लेबल क्लासिफिकेशन। एक होती है मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन, जिसका मतलब होता है मल्टी क्लासेस हैं सिर्फ। ये तस्वीर एक इंसान की है, बिल्ली की है, डॉग की है या किसी एक कछुए की है, सो वो होती है multi class. Multi label versus multi class. इसको थोड़ा सा गौर से देखिएगा। मल्टी लेबल का मतलब कि एक ही चीज का लेबल, ये एक बोतल भी है, बॉटल भी है, पानी पीने वाली फ्लास्क भी इसको बोला जा सकता है प्लास्टिक की। There are many labels assigned to this, different नाम, ठीक है। अब ये बोतल है, ये जग है, ये दो क्लासेस। जो मैंने पहली एग्जांपल बताई वो थी आपकी मल्टी लेबल की, जो सेकंड बताई दैट इज मल्टी क्लास, ठीक है। समझ आ रही बात की? तो इस तरीके से ये इनके मैट्रिक्स हैं। यहाँ पे आपको वन बाय वन करके इंशाल्लाह पांच से सात मैट्रिक्स मैं बताऊंगा। जो इंपॉर्टेंट है वो बता देता हूँ। एक्यूरेसी स्कोर सबसे पहली चीज, एफ वन स्कोर दूसरा, फिर आपके पास प्रिसीजन स्कोर तीसरा, रिकॉल स्कोर चौथा, आरओसी एओसी स्कोर पांचवा, एंड देन आपके पास क्लासिफिकेशन रिपोर्ट। क्लासिफिकेशन रिपोर्ट में there are many other reporting matrix जो सारे के सारे इसके अंदर आ जाते हैं। तो ये छह अगर आपको मैट्रिक्स पता है तो आपके लिए मेरे ख्याल से क्लासिफिकेशन की बिगिनिंग में से लेके इंटरमीडिएट तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। एडवांस लेवल पे जाएंगे तो आपको स्पेसिफिक कैटेगरी वाइज इसको चूज करना पड़ेगा, but before that I would suggest कि आप सिर्फ ये वाले देख लें, that is more than enough. Accuracy, classification report, F one score आपके पास है जनाब, फिर precision score, recall score, R O C A O C score या कर्व भी इसको बोलते हैं, R O C A O C curve, वो भी आप देख सकते हैं। एंड देन आपके पास यस दीज आर थिंग्स जो आपको देखनी है। और uh, अगर आप हर एक मैट्रिक पे यहाँ पे क्लिक करें, फॉर एग्जांपल एक्यूरेसी स्कोर पे मैं जाता हूँ, एक्यूरेसी स्कोर पे, तो ये इनकी डेफिनेशंस वगैरह लिखी हुई हैं, इसको एक दफा दोहराइएगा, उसके बाद आपको one by one in matrix का मैं बताऊंगा, and then we will read it together इंशाल्लाह।